जय गौ माता, वंदे मातरम। मित्रों, ज्योतिर्मय गौमृत संस्थान में आपका हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज हम बात करेंगे कैंसर के बारे में। कैंसर का ऑपरेट या कैंसर जब ऑपरेट हो जाता है, कैंसर का ऑपरेशन हो जाता है, सर्जरी हो जाती है, उसके बाद कीमोथेरेपी ले या ना ले, ये एक प्रमुख क्वेश्चन है। बार बार कैंसर पीड़ित भाइयों और बहनों द्वारा पूछा जाता है। जब उन्हें हमारे संस्थान का पता चलता है, ज्योतिर्मय गौमृत संस्थान के बारे में जानकारी मिलती है, तो ऐसी अवस्था में होते हैं कि कुछ पेशेंट कीमो करवाने वाले होते हैं और कुछ पेशेंट एक दो कीमो ले चुके होते हैं। उस उस अवस्था में पूछा जाता है कि सर अब हम क्या कर सकते हैं, ऑपरेट तो हमने करवा लिया है, अभी कीमोथेरेपी दे या न दे, रेडियोथेरेपी दे या न दे। रेडियो और कीमोथेरेपी के बारे में मैंने पहले भी बताया है, उस वीडियो का लिंक इस, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। अब प्रमुख जानकारी मित्रों कि आपने ऑपरेशन तो करवा लिया, चलो आपने किसी कारणवश ऑपरेशन हो चुका है, ऑपरेट हो चुका है, उसके बाद आप कीमो और रेडियोथेरेपी हो जाएगी आपकी। अगर कीमो और रेडियोथेरेपी आप लेते हैं उसके बाद क्या होगा, उसके साइड इफेक्ट्स, उसके इतने साइड इफेक्ट्स हैं कि आपका जीना जीना नहीं है। अगर कीमो और रेडियोथेरेपी लेके तीन या चार साल आप जीवित रहते हैं तो वो किस तरह का जीना होगा, समझिए। सबसे पहले कीमोथेरेपी करवाने के बाद में जो मेन दिक्कत आती है वो शरीर में गर्मी बढ़ जाती है, शरीर के जो अच्छे सेल हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है, और जो खाने का भगवान ने जो खाने का सिस्टम बनाया है कि आप मुंह से लेते हो, मुंह के अंदर अल्सर हो जाते हैं, मुंह के अंदर अल्सर हो जाते हैं जिससे आप खाना नहीं खा सकते और कभी-कभी श्वास नलिका अवरुद्ध हो जाती है। डॉक्टरों द्वारा एक ही बात बोली जाएगी, फीडिंग ट्यूब लगा दो। अगर फीडिंग ट्यूब लगाकर खाने को अगर घोल के ही देना है और उसी तरह से जीना है और एक दर्द भरी ज़िंदगी तीन चार साल अगर निकाल दिया आपने तो किस तरह का जीना है। तीन और चार साल कीमो और रेडियोथेरेपी के बाद वो पेशेंट सर्वाइव करते हैं जिनकी एज पैंतीस से चालीस साल है। अगर आपकी एज ज़्यादा है तो इतना संभव ही नहीं है, वो कैंसर की स्टेज पे निर्भर करता है। कैंसर का कीमो और रेडियोथेरेपी कोई ट्रीटमेंट नहीं है।
उसके बाद आपके हाथ में कुछ नहीं रहता, दर्द बढ़ता है और डॉक्टर कीमो का बोलेगा। हर बार जाओ कीमोथेरेपी करवाओ। कीमोथेरेपी आजकल ऑरली भी दी जाती है। जब भी कैंसर का ट्रीटमेंट हो जाएगा, जैसे ऑपरेट हो गया, ऑपरेट के बाद बोल दिए बोल दिया जाता है कि ये टैबलेट आपको लाइफ टाइम तक एक टैबलेट खानी है। वो भी क्या है? ऑरल कीमोथेरेपी, जो शरीर के लिए बहुत ही नुकसानकारी है। आगे चलते हैं, चलो आपका ट्रीटमेंट हो जाता है, कीमोथेरेपी ले ली आपने, रेडियोथेरेपी ले ली, उसके बाद क्या होता है, आपको पेट स्कैन के लिए बोला जाएगा, जांच डायग्नोसिस के बारे में बोला जाएगा। डायग्नोसिस करवा दिया आपने, उससे आपको पता चलेगा आपको कैंसर नहीं है या कैंसर ठीक हो चुका है। लेकिन ये कैंसर आपको दो साल के अंदर वापस रीअकरेंस होगा, हंड्रेड परसेंट वापस होगा। इसका प्रमुख कारण क्या रहता है? आपने कीमो और रेडियोथेरेपी करवाई, जिससे रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो गई, इम्यून सिस्टम वीक हो गया, और उसके बाद शरीर के अंदर जो अच्छे सेल थे वो सेल डैमेज हो गए। जो कैंसर सेल है वो कुछ समय के लिए डीएक्टिवेट हो जाते हैं, जिससे आप खुश हो जाते हैं कि कैंसर पूल बिल्कुल ठीक हो गया, हमने ट्रीटमेंट करवा लिया। लेकिन ये सेल वापस दो साल बाद एक्टिवेट हो जाते हैं, लगभग दो साल बाद वापस होता है। कारण एक रहता है मित्रों, जांचें और आपका खान पान। कैंसर जो रोग है वो एक मेटाबॉलिक डिजीज है। ये अभी विदेशों ने भी माना है और भारत में आयुर्वेद में बहुत पहले से वर्णन है कि जब रक्त की एसिडिटी बढ़ती है तब जाके ऐसे विष अर्बुद विष अर्बुद जहरीली गांठें बनती है, जिसे आज की भाषा में कैंसर कहते हैं। तो ये खान पान क्या करते हैं, जब भी कैंसर का ट्रीटमेंट हो गया उसके बाद डॉक्टर द्वारा एक बात कही जाती है कि आप सामान्य भोजन ले सकते हैं। अब सामान्य भोजन आपका कैसा होता है वो आपको पता है, pizza, burger, cold drink, packing food, refined food, dairy product, आपको पता है आप क्या खाते हो, कूड़ा और कचरा। डॉक्टर ने बोल दिया, आपने शुरू कर दिया। अब जिस कारण से आपको कैंसर हुआ है आप उसी कारण को वापस फॉलो कर रहे हो। आपका ट्रीटमेंट भी हो गया, अब आप वही खा रहे हो, कूड़ा और कचरा। इस खा इस खाने से क्या होगा, बहुत ही जल्दी एक से दो साल के अंदर रीअकरेंस होगा। तो जो कैंसर पेशेंट है, जिन्होंने कैंसर को ऑपरेट करवाया है या कीमो या रेडियोथेरेपी ले रहे हैं या एक दो कीमोथेरेपी ली है, तो सबसे पहले कीमो और रेडियोथेरेपी नहीं करवानी है, बिल्कुल नहीं करवानी है। अगर ऑपरेट हो चुका है तो ठीक है, नहीं हो चुका है तो ज्योतिर्मय गौमृत संस्थान से संपर्क करें।
उसके बाद मित्रों, कहीं जगह, हर जगह एक ही चीज़ फॉलो की जाती है कि आपका ऑपरेशन हो गया, कीमोथेरेपी हो गई और उसके बाद आपको हर तीन महीने में जांचें करवानी है। अगर हर तीन महीने में आप डायग्नोसिस करवाते हैं, चाहे वो एमआरआई होगी, सीटी स्कैन होगी, अल्ट्रासाउंड होगी, अगर आप हर तीन महीने में रेडिएशन के संपर्क में आते हैं, अब सोचिए कि एक एक्सरे रूम में जाने से पहले उसमें लिखा हुआ होता है कि एक्सरे किरणें आपके लिए हानिकारक है, तो आप क्या कर रहे हो? एक तो आप कैंसर पेशेंट हो, आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता ऑलरेडी वीक है, और उसके बाद में भी आप हर तीन महीने में, हर दो दो महीने में, तीन महीने तो कम है, दो महीने का भी बोलते हैं, हर दो महीने में जाके रेडिएशन के संपर्क में आते हो, चाहे आप किसी भी तरह की जांच करवाए, बिना रेडिएशन की जांच होती नहीं है। उससे क्या होगा? वापस बनेगा कैंसर। और री रीअकरेंस जब भी हो गया, डॉक्टर एक ही बात कहेगा आपको कि आप वापिस वही प्रोसेस है उनके पास, रेडिएशन, कीमो। इससे बचने के लिए आपको बार बार जांचें नहीं करवानी है, बार बार रेडिएशन के संपर्क में नहीं आना है। खाने पीने में किस तरह का भोजन लेना है, विशेष मैं आपको पहले भी बताया और अभी भी बता देता हूँ कि सबसे पहले पैकिंग फूड, जो खाना पैक है वो आपको नहीं लेना है। उसके बाद refined food, refined oil, pizza, burger और ऑयल, रिफाइंड ऑयल। उसके बाद डेयरी प्रोडक्ट, आज के डेयरी प्रोडक्ट जो जर्सी गाय, जिसे हम गाय नहीं कह सकते, जहरीले तत्व हैं जिनसे सेवन से अन्य रोग होते हैं और कैंसर भी वापस रीअकरेंस होता है। अब खाना क्या है? ज़्यादा से ज़्यादा फल फ्रूट, सब्जियां, कौन सी जीवित सब्जियां और जीवित फल फ्रूट, उसका शेक नहीं बनाना है, फलों का शेक नहीं बनाना है, कच्चे साग सब्जियां और फल फ्रूट का सेवन करना है, नारियल पानी, इनका सेवन आपको ज़्यादा से ज़्यादा करना है। अगर कैंसर पेशेंट है तो आपका कैंसर ट्रीटमेंट होने के बाद भी सेवेंटी परसेंट, सत्तर परसेंट खाना कच्चा होना चाहिए, जिसमें साग सब्जियां आ गई, फल फ्रूट आ गई, नारियल पानी आ गया। इनका विशेष आपको ध्यान रखना है। अगर किसी भी तरह का कोई डाउट हो, स्वास्थ्य संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न हो तो आप कमेंट कीजिए और कैंसर संबंधित जानकारी के लिए आप संस्थान में संपर्क कर सकते हैं। ज्योतिर्मय गौमृत संस्थान नंबर दे रखे हैं आपको। जय गौ माता, वंदे मातरम।